Hello everyone, welcome back to the channel. मैं हूं वर्षा और मैं बहुत welcome करती हूं आपका Urban body care में। सो गाइज़, ये न्यूड लुक है जो कि मैंने क्रिएट किया है। This look is specially for office going girls and जो भी कॉलेज गोइंग गर्ल्स है ये उनके लिए भी है। और जिन्हें न्यूड मेकअप लुक पसंद है, जिन्हें नो मेकअप लुक पसंद है, ये मेकअप लुक मैंने स्पेशली उनके लिए किया हुआ है। एंड इस मेकअप लुक को क्रिएट करना is very very easy. So चलिए देखते हैं ये मेकअप लुक हमने कैसे क्रिएट किया है। सो सबसे पहले हमने इन्हें लगाया है प्राइमर। प्राइमर के लिए मैंने यहाँ पे इनसाइड का सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर यूज़ किया है। इसको सबसे पहले हमने पूरे फेस पे डॉट डॉट लेके लगाएंगे और उसको अपने हैंड की हेल्प से पूरे अच्छे तरीके से फैला लेंगे। उसके बाद मैंने यूज़ किया है फिटमी का फाउंडेशन और मेरा जो शेड है वो है बिंग। उसमें मैंने ऐड किया है just 2 drops of liquid highlighter और ये स्विस ब्यूटी का लिक्विड हाईलाइटर है। अगर आपको इसका रिव्यू देखना है आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, मैं उसका डिस्क्रिप्शन आपको आई बटन पर दे दूँगी। इन दोनों चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। इसको आपको मिक्स करने में 30 सेकेंड्स लगेंगे। 30 सेकेंड्स के बाद इसको अपने फेस पे आपको डॉट डॉट करके अप्लाई करना है पूरे फेस पे, और इसी को आप अपने आईलिड पे भी अप्लाई करेंगे एंड अपने अंडर आई पे भी अप्लाई करेंगे। सो इसको आपको अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना है, आपको अपने पूरे फेस पे कहीं भी स्पेस नहीं छोड़ना है। इसके बाद हम लेंगे एक डैम्प स्पॉन्ज। डैम्प स्पॉन्ज की हेल्प से आप प्रेस प्रेस करके आप इसको स्प्रेड कर सकते हैं। सो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है कि आप कैसे एक बेसलेस फाउंड आप क्रिएट कर सकते हैं अपना बेस, तो उसका वीडियो भी मैंने पहले बनाया हुआ है, उसका वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने मिस क्लियर का लिप क्रीम अप्लाई किया है because ये मेरे लिप्स को बहुत ही मॉइस्ट रखती है। इसके बाद मैंने लिया है वेट एंड वाइल्ड का आईब्रो पैलेट और इसमें से मैंने कॉन्टोरिंग की है। कॉन्टोरिंग के लिए भी मैंने जो है जो भी मैं ये इन सारे जो भी स्टेप्स हम फॉलो करते हैं मेकअप में, इन सब का मैं एक डिटेल वीडियो आपको पहले ही मेरे चैनल पे दे चुकी हूँ। सो आप वहाँ से जाके आप डिटेल वीडियो देख सकते हैं अगर आपको नहीं आता है कि कैसे हम कॉन्टोरिंग करें, कैसे आप करें। सो आप डिफरेंस ईजिली देख सकते हैं। अब हम करेंगे नोज़ की कॉन्टोरिंग। नोज़ की कॉन्टोरिंग करने के लिए भी सेम वही तरीका हम अप्लाई करेंगे, बिल्कुल अपने लाइटली हैंड से अपने हम नोज़ को कंट्रोल करेंगे। Then हम अपने चीन को भी कंट्रोल करेंगे सो that हमारा डबल चिन या फिर कोई भी हमारा बल्जीनेस नीचे ना लगे। Now it's time to fill our eyebrows. हम अपने आईब्रोज़ को फिल करेंगे। मैं सेम पैलेट में से डार्कर शेड लूँगी और उससे अपना आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। सो गाइस, आप डिफरेंस देख सकते हैं दोनों आईब्रोज़ को, जो आईब्रोज़ फिल की हुई है और जो आईब्रोज़ नहीं फिल की हुई है। It's gives you a very natural look. अब मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है ब्लश। ब्लश अप्लाई करने का तरीका, सारी चीज़ें जो भी है मैंने सभी चीज़ों की डिटेल वीडियो अपने ही चैनल पे दे रखा है, आप वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही साथ में सबका लिंक मैं आपको आई बटन पे दे दूँगी, वहाँ से भी आप ईजिली चेक कर सकते हैं। जैसे कि ठंडियाँ चल रही हैं, ठंडियों में थोड़ा सा pinkish makeup looks very beautiful on our face. So ये मैंने दोनों साइड ब्लश अप्लाई कर लिया है। ब्लश आप अपना थोड़ा सा अपने नोज़ पे भी लगा लेंगे तो आपका जो वो फेस है थोड़ा सा नेचुरल नेचुरल सा लगने लगता है। और इसके बाद हमने अप्लाई किया है हाइलाइटर। हाइलाइटर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का अल्ट्रा ग्लो। इसमें से मैं जो शेड यूज़ करूँगी मैं गोल्डन यूज़ करूँगी। और इसको एक्स्ट्रा डस्ट ऑफ करने के बाद जहाँ पे हम हाईलाइटिंग का जो हमारा एरिया है वहाँ पे हम करेंगे हाईलाइट।
And guys आप देख सकते हैं मेरा जो फेस है हाइलाइटर लगाने के बाद ही कितना देखिए ग्लोई हो गया है। सेम मैं अपने दूसरे साइड पे भी करूँगी। And this is the way कि आपको कैसे अप्लाई करना है हाइलाइटर। हाइलाइटर हमेशा जब हम अप्लाई करते हैं हमेशा हम ब्लश के ऊपर अप्लाई करते हैं। एंड now हम अपने नोज़ को भी हाईलाइट करेंगे because it gives you a very good glow on your nose. And ये जो मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ आप इसको डे में भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपके फेस पे बहुत ज़्यादा ही ग्लॉसी और बहुत ज़्यादा ग्लोई नहीं लगता है, ये बहुत ही सटल सा लगता है। फिर मैंने यहाँ पे यूज़ किया लैक्मे 9 to 5 का न्यूड लिपस्टिक और साथ ही साथ में मैंने यहाँ पे जो इसका पिंक शेड में से मैंने अपने आई शेडो को तरह यूज़ करने के लिए मैंने जस्ट अपने फिंगर्स पे लिया है और इसको अपने आई लाइट पे स्प्रेड कर लिया है, जो कि ये न्यूड मेकअप लुक है। सो इसमें मैं बहुत ज़्यादा कुछ हैवी नहीं करना चाहती हूँ, कलरफुल नहीं करना चाहती, सो इसे बहुत ही मैंने सिंपल और एलिगेंट रखा है। Now it's time for the eyeliner. Eyeliner के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ब्लू हेवन का आईलाइनर because ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और ड्राई भी बहुत ही जल्दी से हो जाता है। Now it's time for the mascara. Mascara is very important because ये आपके I look को पूरा कंप्लीट कर देता है। सो मस्कारे से हमारा I look बिल्कुल ही चेंज हो जाता है। एंड साथ ही साथ में आपके जो आई लैशेज़ को एक वॉल्यूमलाइज्ड और साथ ही साथ में एक थिक कंसिस्टेंसी का भी देता है। सो आप सेम तरीके से हल्के हाथों से नीचे कर लेंगे। एंड गाइज ये देखिए हमारा न्यूड मेकअप लुक बिल्कुल रेडी है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा हैवी लिपस्टिक नहीं की है। सो ये मैंने हेयर स्टाइल किया हुआ है। अगर आपको इस हेयर स्टाइल का ट्यूटोरियल चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। सो गाइज़ ये हो गया मेरा makeup look ready.
So guys I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इन the case आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे जाके सब्सक्राइब बटन को जरूर प्रेस करिएगा और साथ ही साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा सो that मैं जो भी नई वीडियोस लाऊं उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। And guys till then healthy healthy खाने खाते रहिए, हेल्दी रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.